सो वेलकम फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का dailynewsaffairs की सीरीज में। बेसिक नॉलेज के साथ साथ फ्रेंड्स, अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण रहने वाला है। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। इसकी पीडीएफ आप Telegram से डाउनलोड कर सकते हो, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि आज की अपडेट क्या कहती है। दोस्तों, हाल ही में एक रिपोर्ट निकलकर सामने आई है जिसमें यह पता चला है कि Africa ये भारत से ऋण प्राप्त करने वाला दूसरा सबसे बड़ा प्राप्तकर्ता बन गया है। इसमें पहला स्थान है श्रीलंका का, जिसने 1 जनवरी से लेकर 30 अप्रैल 2022 के दौरान इंडिया से करीबन 376.9 मिलियन अमेरिकी डॉलर का कर्ज लिया है। अगर हम बात करें पूरी दुनिया की तो देखिए पूरी दुनिया में जो सबसे कर्जे वाला देश है, जिसके ऊपर सबसे ज़्यादा कर्ज है, वो है जापान। इसकी जीडीपी के अनुसार फ्रेंड्स इस पर टोटल कर्ज है 9.087 ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर। अब यहाँ पे सवाल ये उठता है कि इंडिया इतना ज़्यादा कर्ज इस महाद्वीप को दे क्यों रहा है? तो देखिए फ्रेंड्स, ये देश संसाधन की दृष्टि से काफ़ी संपन्न है और यहाँ पे चीन अपना प्रभुत्व बढ़ा रहा है। चीन के प्रभाव को खत्म करने के लिए, या फिर हम बोल सकते हैं कि इंडिया उसकी बराबरी करने के लिए इस अफ्रीकी महाद्वीप को इतना ज़्यादा कर्ज दे रहा है। ये दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है, पहले नंबर पर आता है एशिया महाद्वीप। चलिए इसको हम थोड़ा सा और अच्छे से समझते हैं। देखिए Africa महाद्वीप ये प्राकृतिक संसाधनों की दृष्टि से काफ़ी संपन्न है। इस महाद्वीप का जो मध्य भाग है वो उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों से घिरा हुआ है। इसके पहाड़ी भागों में खनिजों के अपार भंडार है, जिसमें खनिज तेल यानी कि मिनरल ऑयल, प्राकृतिक गैस, लौह अयस्क, कोयला, यूरेनियम, तांबा, बॉक्साइट, सोना, डायमंड, कोबाल्ट और जस्ता, ये सभी इस धरती पर मौजूद है। यहाँ की अधिकांश नदियाँ बारहमासी है, यानी कि पूरे साल वो बहती रहती है, जिनमें जल विद्युत पैदा करने की असीम संभावनाएं हैं। विश्व की सबसे लंबी नदी फ्रेंड्स नील नदी इसके मरुस्थलीय भाग से होकर निकलती है और यहाँ की नदी घाटी में मिस्र की प्राचीन सभ्यता भी विकसित हुई है। एक रिपोर्ट के मुताबिक फ्रेंड्स विश्व की करीबन 40% जल विद्युत संभावना Africa की नदियों में विद्यमान है। किंतु अब यहाँ पे एक और सवाल उठता है, वो ये है कि इन सभी के बावजूद, इतना सब होने के बावजूद भी Africa महाद्वीप औद्योगिक दृष्टि से इतना पिछड़ा हुआ क्यों है? तो देखिए फ्रेंड्स, इसका सीधा सा जवाब ये है कि अधिकांश इसका भूभाग यूरोपीय साम्राज्यवादी शक्तियों के अधीन रहा है और इन्होंने इन सभी प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग अपने फायदे के लिए किया। इन सभी का जो दोहन है ये अपने विकास के लिए, अपने देशों को विकास करने के लिए किया और इन प्राकृतिक संसाधनों के इतनी अधिक मात्रा में उपस्थित होने के बावजूद भी इन यूरोपीय कंट्रियों ने इस अफ्रीकी महाद्वीप की अर्थव्यवस्था को सुधारने में कोई रुचि नहीं दिखाई। परिणामस्वरूप यहाँ की इकोनॉमी पिछड़ी हुई रह गई और आज भी ये औद्योगिक दृष्टि से पिछड़ा हुआ है। अब बात करते हैं चाइना की कि चाइना का इससे क्या कनेक्शन है। तो देखिए फ्रेंड्स, चाइना इस महाद्वीप की इस अर्थव्यवस्था को लेकर यहाँ पे कर्ज देता रहता है, जो कि चाइना की कर्ज जाल कूटनीति के अंतर्गत आता है। चाइना क्या करता है कि पूरी दुनिया में विकासशील देशों को ऋण देता रहता है, यहाँ पे अरबों डॉलर का कर्ज देता है और उसके बाद ये जो विकासशील देश होते हैं जब इन कर्ज को चुकाने में असमर्थ रहते हैं तो फिर चाइना ऋण की राहत के बदले अपनी मांगे इनके सामने रखता है। उदाहरण के तौर पर हम सभी को पता है कि हाल ही में कुछ समय पहले चाइना ने श्रीलंका के हम्बनटोटा जो पोर्ट है उस पर अपना नियंत्रण बना लिया है। हम सभी जानते हैं कि श्रीलंका को हम्बनटोटा बंदरगाह परियोजना का नियंत्रण पूरे 99 वर्षों के लिए, निन्यानवे सालों के लिए चीन को सौंपने के लिए मजबूर होना पड़ा, क्योंकि उस पर बीजिंग का भारी कर्ज था जिसे चुकाने में वो असमर्थ रहा। देखा जाए तो भारत के अधिकांश पड़ोसी देश भी चीन के ऋण जाल का शिकार हो गए हैं। अब यहाँ पे आपके दिमाग में चल रहा होगा कि क्या यहाँ पे भारत का कोई स्वार्थ है कि वो चाइना को पीछे हटाकर Africa में अपनी मौजूदगी बढ़ा रहा है, अपना प्रभुत्व स्थापित कर रहा है। तो देखिए फ्रेंड्स, भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार ने दुनिया के दूसरे सबसे बड़े महाद्वीप Africa के साथ इकोनॉमिक और डिप्लोमेटिक संबंधों को प्रोत्साहित करते हुए और अधिक महत्वपूर्ण जुड़ाव पर जोर दिया है। भारत इस महाद्वीप में काफ़ी अवसर देख रहा है इसके विस्तार के, यानी कि फ्यूचर में ये महाद्वीप अकॉर्डिंग टू इंडिया काफ़ी डेवलप होने वाला है। वर्तमान में ये कोविड महामारी और यूक्रेन रसिया युद्ध के आर्थिक नतीजों से निपट रहा है। यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि भारत ने पिछले 9 वर्षों में पूरी दुनिया में 25 नए भारतीय दूतावास खोले हैं, जिनमें से 18 तो Africa में स्थित है। भारत के बारे में बात करते हुए विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने 28 जून 2023 को एक भाषण के दौरान अपने संबोधन में कहा था कि हम आने वाले 25 साल बाद के बारे में सोचने की कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने कहा था कि हमें यह सोचना है कि हम वर्ष 2047 तक कहाँ होंगे और उसकी तैयारी हमको अभी से करनी है। अब आपके इस भारत और Africa के संबंध के बारे में आपके क्या विचार हैं, आप comment बॉक्स में बताइए। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे Like कर लीजिए, चैनल पर नए हो चैनल को Subscribe कर लीजिए। Wish you all the very best, thank you so much.